चाहे भाजपा अगर कल तो संबित पात्रा को चीफ Election Commissioner बना सकती है मैडम। और और टू is to one के रेशियो से संबित पात्रा देश के चीफ Election Commissioner बन सकते हैं। आप सोचिए।
राज्यसभा में राघव चड्ढा ने संबित पात्रा के लिए जया बच्चन के सामने कही ऐसी बात, जया बच्चन भी नहीं रोक पाई अपनी हंसी। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है वीडियो। संसद का सत्र चल रहा है और इस सत्र में कई विधेयकों पर चर्चा चल रही है। इस दौरान सीईसी यानी चीफ इलेक्शन कमीशन और दूसरे आयुक्तों से जुड़े विधेयक पर भी चर्चा हुई, जिसके बाद आम आदमी पार्टी से जुड़े राघव चड्ढा ने इस पर विरोध जताया और इसके विरोध में उन्होंने जिस तरह से बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा का नाम लिया, जया बच्चन भी अपनी हंसी नहीं रोक पाई। वहीं अब सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल होने के बाद संबित पात्रा को लोग बुरी तरह ट्रोल कर रहे हैं। पहले आपको दिखाते हैं कुछ सोशल मीडिया यूजर्स के रिएक्शंस। एक यूजर ने लिखा, ऐसे तो भाजपा किसी भी संबित पात्रा को चुनाव आयुक्त बना देगी, सोचिए कितना खतरनाक होगा। आप सांसद राघव चड्ढा, आप स्पीकर की हंसी देखिए। तो नीतीश इंडिया नाम के ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए लिखा गया, संबित पात्रा को बहुत हिचकियां आई होंगी, बहुत बढ़िया से समझाया राघव चड्ढा ने। एक और यूजर लिखते हैं, वो तो ठीक है भाई, पर संबित पात्रा को क्यों धो दिया। विनय मिश्रा नाम के एक यूजर लिखते हैं, राघव भाई ने ऐसा आइडिया दिया है कि कहीं सच में भाजपा कहीं संबित पात्रा को इलेक्शन कमीशन का चीफ ना बना दे। नीरज झा नाम के यूजर लिखते हैं, अगर संबित पात्रा मुख्य चुनाव आयुक्त बन गए तो ये कितना खतरनाक होगा। संबित पात्रा विपक्ष के तमाम नेताओं के बड़े अच्छे दोस्त हैं, जरूर सुनिए राघव चड्ढा ने उनके बारे में क्या बोला। वहीं इस पर कांग्रेस नेता श्रीनिवास बीवी ने भी पोस्ट करते हुए लिखा, आरएस में पारित चुनाव आयुक्त की नियुक्ति से जुड़े बिल ने देश में तानाशाही का ऐलान कर दिया है। अब पीएम एक मंत्री और एलओपीए फैसला लेंगे। सरकार चाहे तो अमित मालवीय, संबित पात्रा, कंगना या कोई संघ में लाठियां चलाने वाले को भी अब चीफ Election Commissioner बना सकती है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश को पलटते हुए सरकार ने सीजेआई को ही सीईसी के अपॉइंटमेंट पैनल से हटा दिया है। कठपुतली मुख्यमंत्रियों को चुनने के बाद पेश है अब कठपुतली चुनाव आयोग, जहां मोदी जी ही तय करेंगे चुनाव कब होगा, आचार संहिता कब लगेगी, कौन वोटर होगा कौन नहीं, ईवीएम में कैसे खेल होगा। जब चुनाव आयोग ही भाजपा कार्यालय से चलेगा तो फिर चुनाव की जरूरत ही क्या है। एक और यूजर लिखते हैं, ये लोकतंत्र के लिए बड़ा खतरा है, एक अधिकार केवल एक ही पार्टी का रहेगा। लोकतंत्र में लोग को हटाओ तो तंत्र ही चलेगा। आपको बता दें, राघव चड्ढा ने इस बिल के पारित होने पर कहा कि अगर ये बिल पास होता है तो संबित पात्रा को भी मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया जा सकेगा, जिससे आयोग की निष्पक्षता नहीं रह जाएगी। राघव सीईए में मुख्य न्यायाधीश की भूमिका को हटाने का विरोध कर रहे थे। उन्होंने सभापति की कुर्सी पर बैठी सपा सांसद जया बच्चन को संबोधित करते हुए कहा, सीईसी में सिर्फ तीन सदस्य रखे जा रहे हैं, प्रधानमंत्री, नेता विपक्ष और एक कैबिनेट मंत्री, जो कि सही नहीं है। ऐसे में सरकार जिसको चाहेगी वही मंत्री बनेगा।
मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति को लेकर सत्तारूढ़ केंद्र सरकार लेकर एक संशोधन बिल आई है, जिसके मुताबिक अब चुनाव आयुक्त की नियुक्ति में तीन लोगों की मुख्य भूमिका होगी, जिनमें नेता विपक्ष, प्रधानमंत्री और एक कैबिनेट मंत्री होंगे। सभी विपक्षी दल इस बिल का विरोध कर रहे हैं। विरोध करने के पीछे की वजह ये तर्क है कि इससे सीईसी की नियुक्ति में मामला टू इस टू वन का हो जाएगा, यानी सरकार जिसे चाहेगी उसे ही चुनाव आयुक्त बनाएगी। विपक्षी दलों का कहना है ऐसे में चुनाव आयुक्त के फैसले स्वतंत्र नहीं होंगे और उनका झुकाव सत्ता में बैठी सरकार के हितों को ध्यान में रखकर काम करने का होगा, जिससे विरोधी दलों का नुकसान होगा और अधिक संभावना है चुनाव आयोग की निष्पक्षता को भी इससे चुनौती मिलेगी, क्योंकि महज चुनाव कराना चुनाव आयोग का दायित्व नहीं होता। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही राघव चड्ढा की इस वीडियो पर आपकी क्या राय है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि देश दुनिया से जुड़ी तमाम वायरल खबरें हम आप तक पहुंचाते रहें।